हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अजय सिसोदिया है और आप देख रहे हैं docker. दोस्तों, इस वीडियो में देखने वाले हैं, अब आगे आने वाले वीडियो में जब हम देखेंगे कि हम पीएचपी को, पीएचपी में जब हम काम करेंगे, पीएचपी अपाची एक फ्रंट एंड की तरह और बैक एंड में लेंगे माईएसक्यूएल। तो अब क्या होगा कि पीएचपी में आप माईएसक्यूएल जो एक्सटेंशन है वो कैसे यूज करेंगे। मान लीजिए आपको डेटाबेस फैच करना है, डेटा फैच करना है, तो पीएचपी में कैसे करेंगे वो अब देखने वाले हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे docker फाइल और docker फाइल में हम देंगे एक बेसिक इमेज PHP 8.0 Apache. उसके बाद नीचे हम क्या देखने वाले हैं, हम किस तरह से अपाची को जो भी हमें इंस्टॉल कराना होगा कंटेनर में हमें चाहिए वो इमेज में हम देंगे। जैसे मैंने Docker PHP extension install MySQL install हो जाए, उसके बाद Docker PHP extension enable MySQL enable भी हो जाए, या फिर मैं इस तरह से कि एप्ट गेट अपडेट कमांड चलाना चाहता हूँ और ये सब सारी चीज़ें यहाँ पर देनी होगी। तो कंटेनर में आपको ये सारी चीज़ें तैयार मिलेंगी, क्योंकि अब जब आप डेटाबेस लेकर आओगे, आपने एक कंटेनर खड़ा किया पीएचपी का, तो वहां पर आपको माईएसक्यूएल की एक्सटेंशन, एक्सटेंशन तो नहीं मिलेंगी, तो आप माईएसक्यूएल के दूसरे कंटेनर से डेटा कैसे यहाँ पर लेकर आओगे कनेक्ट करके, तो वहां पर ये परेशानी आने वाली है। तो मैं उसी के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो बना रहा हूँ। मान लीजिए मैं एक पीएचपी अपाची को लेकर एक कंटेनर क्रिएट करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर docker फाइल के अंदर ही मैं उसमें सारी चीज़ें दे दूंगा, माईएसक्यूएल या पीडीओ जो भी हो, गिट हो या कंपोजर हो, वो सारी चीज़ मैं दे सकता हूँ, यहाँ करा सकता हूँ। और उसके बाद मैं बिल्ड करा लूँगा इसको, मैं एक इमेज का नाम दे दूंगा पीएचपी वेब, और डॉट मैंने इसलिए लाया क्योंकि मेरी docker फाइल यहाँ पर है। तो इस तरह से दोस्तों हम ये काम कर सकते हैं। मैंने एक, मुझे लगा कि इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए आपको, क्योंकि अब इंपॉर्टेंट वीडियोज आने वाले हैं आगे, तो दोनों के साथ काम करेंगे, फ्रंट एंड बैक एंड के साथ। तो मैं फिर से एक बार बिल्ड करा ले, तो कुछ गलत हो गया शायद, देखें, ओके स्पेलिंग मेरी मिस्टेक चल रही थी यहाँ पर, ठीक है। तो वेब docker वेब सर्वर करके मैं यहाँ पर नाम दे रहा हूँ इमेज का, जो नई इमेज बनेगी, और उसमें उस इमेज को जब मैं यूज करूँगा तो मुझे उस इमेज का यूज करके जब मैं कंटेनर में खड़ा करूँगा तो मुझे वहाँ पर PHP extension, MySQL extension जो मिलेगी माईएसक्यूएल की, वो मुझे मिलेगी। वहाँ पर डायरेक्ट मैं फाइल में mysql extension का यूज करके मैं डेटा फैच कर लूँगा और शो करा दूंगा अपने जो फ्रंट एंड पर है, ठीक है। तो बाकी रहा बैक एंड से तो कनेक्शन, वो तो हम देख लेंगे आगे, मैं वीडियो बनाए थे पहले, अब आगे भी देख लेंगे आने वाले वीडियोस में। तो जो भी आप चाहते हैं कि मुझे कंटेनर में किट मिले या फिर कंपोजर मिले, तो आप इस तरह से docker फाइल लिखेंगे, एक बेसिक इमेज लेंगे, बेसिक के बाद जो भी आप चेंजेस करना चाहेंगे वो देखिए अब सही लिखा गया यहाँ पर। पहले कुछ ना कुछ गलत कर रहा था मैं लिखने में, स्पेलिंग में कभी किसी में मिस्टेक। अब देखिए यहाँ पर लेयर, मैंने लेयर आर्किटेक्चर मैंने बताया था, अब लेयर्स बननी है। पहली बार फर्स्ट टाइम में आपने बेसिक इमेज ली, कोई चेंज नहीं है। सेकंड में जो लेयर चल रही है उसमें एप्ट गेट अपडेट चल रहा है। यहाँ लग रहा है मुझे नेटवर्क की प्रॉब्लम आ रही है मेरे, मुझे इसको स्टॉप करके दोबारा चलाना होगा। मुझे यहाँ पर कुछ नेटवर्क की प्रॉब्लम आ गई है, देखते हैं, वेट करते हैं एक दो सेकंड, दो तीन मिनट।
यहाँ पर मेरे नेटवर्क की प्रॉब्लम आ रही है, कैसे अटक गया है, मैं इसको यहाँ से हटाना पड़ेगा और फिर से मुझे चलाना पड़ेगा। तो दोस्तों इस, अभी मैं इससे पहले बताया तो आपको जब तक ये ठीक होता है। तो अब जो हमारी बेस इमेज है तो मैं इसको दोबारा चला लेता हूँ इसको, ठीक है ना, मैं इसको दोबारा से चला लेता हूँ, नहीं चलेगा तो। तो आपने जो, मैं इसको पॉज कर लेता हूँ पहले, फिर से दोबारा चलाते हैं। तो मैं docker की मैं सही कर लेता हूँ, मैंने एंटर किया। अब देखिए यहाँ पर नेट की प्रॉब्लम है मेरे साथ और ये यहाँ पर नहीं चल रहा है। चलिए देखते हैं कुछ। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ, अगर आपको गिट चाहिए, कंपोजर चाहिए, तो कंपोजर भी आप इस तरह से एक, एक docker फाइल लेंगे, उसमें बेसिक इमेज लेंगे अपाची पीएचपी वाली, और उसमें ऐड करेंगे अपनी तरफ से जो भी आप चाहते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर ऐड करा ना, एक्सटेंशन मुझे ऐड करनी है तो मैंने कर दी। ऐप ऐप गेट अपडेट चलाना है, एक्सटेंशन मैंने कर दिया है। इसी तरह से और भी बहुत सारी चीज़ें डायरेक्टली क्रिएट करना, वो सब आपको तैयार मिलेंगी। यहाँ पर मैं इसको कमेंट करके देखता हूँ, मेरे नेट की प्रॉब्लम आ रही है, मैं बीएसएनएल का नेट ले रखा है इस समय, बहुत बेकार नेट है चल रहा है मेरा इस समय। तो देखिए यहाँ पर वो सारा काम शुरू हो गया होना, तो मैंने उसको कमेंट कर दिया था पहले, चलिए ठीक है नेट की प्रॉब्लम थी। तो देखिए एक्सटेंशन जो पीएचपी की जो, जो MySQL extension है वो मेरे इस कंटेनर में मिल जाएगी। जब भी मैंने इस इमेज को मैं यूज करूँगा जो मैंने बनाई है वेब करके, और इस इमेज से मैं कंटेनर जब भी खड़ा करूँगा तो मुझे वहाँ पर अब प्रॉब्लम नहीं आएगी MySQL I, MySQL आई की। तो मैं पीएचपी में अब वहाँ पर एक पेज बनाऊंगा, वहाँ पर मैं डेटाबेस को मैं आसानी से डेटा का जो डेटा है डेटाबेस से वो वहाँ पर।